मित्रों नमस्कार, राम राम। मैं आचार्य तरुण शर्मा सरल ज्योतिष के इस कार्यक्रम में आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। आप सभी के मन में बहुत सारे सवाल होंगे कि पितृ पक्ष कब से प्रारंभ हो रहा है। गणेश पक्ष के जाते ही लोग अपने पितरों के पक्ष में पंद्रह दिन, विशेष करके पूर्णिमा को माना जाए तो ये सोलह दिन का एक पक्ष में एक दिन पूर्णिमा को और मिला दिया जाए तो सोलह दिन का ये पितृपक्ष होता है। इस वर्ष भी पितृपक्ष में कौन सी तिथि है, कौन सी तिथि में हमको क्या करना है, कब होता है पितृपक्ष, अगर श्राद्ध की तिथि याद नहीं हो तो हमको क्या करना है, हमारे पितरों के प्रति कैसा समर्पण भाव हमें रखना चाहिए, किन नियमों को हमें अवश्य करना चाहिए, इस वीडियो में हम विशेष रूप से उस पर चर्चा करेंगे। अपने पूर्वजों के प्रति अर्पण, तर्पण व समर्पण का पखवाड़ा माना गया है यह पितृपक्ष। परिवार में शांति व सुख के लिए पितृपक्ष का विशेष महत्व है। यह श्राद्ध कार्यक्रम पूरे पखवाड़े भर चलता है। श्राद्ध यानी श्रद्धा से किया हुआ जो दान है, जो भी पितरों के लिए समर्पण भाव है, वो सभी श्राद्ध कहलाते हैं। सभी कुल देवताओं और पितरों के प्रति श्रद्धा जब हम प्रकट करते हैं उसे ही श्राद्ध कहा गया है। पिंड दान किया जाता है और श्राद्ध कर्म करते हैं। साथ ही साथ ब्राह्मण और जो भी जीव हैं, जैसे गौ है, चिड़िया है, चींटी है, जो भी पंच महायज्ञ में आते हैं, जैसे हमारे आसपास के जो जीव हैं उनकी जब हम सेवा करते हैं तो वो सभी इस पक्ष में अच्छा माना गया है। साथ ही साथ बताया गया है कि पितृ पक्ष जो आश्विन मास नवरात्रि से पहले वाला जो कृष्ण पक्ष आता है, उसमें भाद्रपद पूर्णिमा पहला दिन मानते हुए पूरे आश्विन मास के कृष्ण पक्ष भर चलता है, यानी सोलह दिन का चलता है। साथ ही साथ बताया गया कि हमारे पितृ, ऐसे पितृ जो हमसे दूर चले गए हैं, दिव्य लोक में गए हैं, तो हम उनकी प्रसन्नता के लिए साल भर में यह सोलह दिन उनको याद करते हैं। अगर हमको वो किस कारण से गए, किस तिथि में उनका देहांत हुआ, ये नहीं पता हो तो हमको सर्वपितृ अमावस्या के दिन उसको उनका करना चाहिए। अगर कोई दुर्घटना का शिकार होकर के किसी का निधन हुआ है तो उनको चतुर्दशी तिथि को करना चाहिए। देखिए एक लिस्ट मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ, उसको नोट कर लीजिए कि पूर्णिमा श्राद्ध 20 सितंबर से प्रारंभ है और धीरे धीरे बढ़ते हुए
छः अक्टूबर तक।
सर्वपितृ श्राद्ध जो है वो ये तिथियां आ रही हैं। आपको ये भी ध्यान रखना है कि ज़रूरी जो नियम है उसको ध्यान में रख लीजिए। पहला नियम है कि श्राद्ध जब भी करे तो किसी सुयोग्य विद्वान ब्राह्मण के जरिए ही श्राद्ध कर्म, पिंडदान, तर्पण करवाना चाहिए। साथ ही साथ श्राद्ध कर्म में पूरी श्रद्धा से ब्राह्मणों को दान ही दिया जाता है। साथ ही किसी गरीब जरूरतमंद की सहायता भी बहुत पुण्यदायी होती है।
आपको गाय, कुत्ते, कौवे, पशु पक्षी को भोजन देने के बाद ही भोजन करना है। इस नियम को भी अपनाइए। यदि संभव हो तो गंगा नदी या किसी भी नदी के पास में श्राद्ध कर्म कराना चाहिए, नहीं तो आपको घर में भी कर सकते हैं। जिस दिन श्राद्ध हो उस दिन ब्राह्मणों को भोजन अवश्य करवाएं। भोजन के बाद उन्हें ससम्मान दान दक्षिणा भी देना चाहिए, उन्हें खुश करना चाहिए, संतुष्ट करना चाहिए और साथ ही साथ उनसे आशीर्वाद भी लेना चाहिए। ब्राह्मणों से कहें कि आप मंत्रोच्चार करें और पूजा के बाद जल से तर्पण करें। जो भोग लगाया जाता है उसमें से गाय, कुत्ते आदि को भोजन दे और भोजन देते हुए अपने पितृ का ध्यान करें। कौवे के नाम से भी भोजन निकाला जाता है, भात रूपी भोजन निकाला जाता है, उसको भी करें। साथ ही साथ इस दिन विशेष करके हमको गौ माता की सेवा करनी चाहिए, अपने बुजुर्ग जो हमारे पितृ हैं उनका ध्यान करना चाहिए। अब मैं आप लोगों से चर्चा करने जा रहा हूँ कि हमको ये ध्यान रखना है कि किस तिथि में किन के लिए श्राद्ध करना, जैसे पूर्णिमा कब करें, किन लोगों का श्राद्ध, इस बारे में चलिए चर्चा करते हैं। अगर पूर्णिमा तिथि को किन्हीं का श्राद्ध किया जाता है जिनका स्वर्गवास किसी भी महीने के पूर्णिमा को हुआ है, पूर्णिमा का दिन श्राद्ध करने से श्राद्ध करने वाले को और उसके परिवार को अच्छी बुद्धि, पुष्टि, पुत्र पौत्र आदि और ऐश्वर्य की प्राप्ति होती है, ये फल है। अगर प्रतिपदा के दिन किसी का श्राद्ध किया जाता है तो जो श्राद्ध करता है उसको विशेष करके प्रतिपदा तिथि में श्राद्ध करने वाले की धन संपत्ति में वृद्धि होती है। अगर हमारे कोई पितृ द्वितीया तिथि को गए हैं तो आपको 22 सितंबर विशेष करके इस दिन यह करना पड़ेगा। इस बार वही आ रहा है, इस दिन श्राद्ध कर्म करने से व्यक्ति को हर तरह के सुख साधन मिलते हैं। तृतीया तिथि अगर आ रही है तो तृतीया तिथि में अगर हमारे पितृ गए हुए हैं तो शत्रुओं से छुटकारा मिलता है और समस्त कष्टों से भी मुक्ति मिलती है। अगर हमारे कोई पितृ चतुर्थी को गए हैं और उनका हम श्राद्ध करते हैं तो शत्रुओं से होने वाले अहित का पहले से ही ज्ञान हमको हो जाता है। साथ ही साथ अगर हमारे पितृ पंचमी के दिन गए, अगर उस दिन हम श्राद्ध कर रहे हैं तो अविवाहित अवस्था अवस्था में कोई गया हुआ है जिनका शादी नहीं हुआ है, शादी से पहले ही अगर कोई चला गया है तो उनका श्राद्ध भी पंचमी तिथि को किया जाता है। जैसे कोई लोग बैचलर रहते हैं जिनका विवाह नहीं हुआ, अगर उनका देहांत हो गया है तो उनका पंचमी तिथि को ही श्राद्ध होता है। अगर हमको नहीं पता उनकी तिथि तो इसी दिन श्राद्ध होता है और इसको श्राद्ध करने से जो श्राद्ध करता है उसको उत्तम लक्ष्मी की प्राप्ति होती है। षष्ठी तिथि का श्राद्ध विशेष करके हमको ये भी ध्यान रखना है कि यह षष्ठी तिथि जो है वह हमको विशेष करके इस दिन अगर कोई श्राद्ध करता है तो श्राद्ध करने वाले को सब जगह सम्मान आदि मिलता है, उनको सम्मान विशेष रूप से मिलता है। सप्तमी तिथि को अगर कोई श्राद्ध करता है अपने पूर्वजों के लिए तो उसको महान यज्ञों के बराबर पुण्य फल मिलता है और वह श्रेष्ठ विचारों का धनी होता है, यह उसको फल मिलता है। अष्टमी तिथि को अगर कोई श्राद्ध करता है तो व्यक्ति संपूर्ण समृद्धियों को प्राप्त करने वाला होता है। नवमी तिथि को अगर किसी का श्राद्ध होता है तो विशेष करके ऐसे लोग, है ना, महिला प्रधान है नवमी तिथि, साथ ही सौभाग्यवती स्त्रियों जिनकी मृत्यु उनके पति से पूर्व ही हो गई है, जैसे कई लोग के पति जिंदा रहते हैं लेकिन उनकी मृत्यु सधवा न, विधवा न होकर के वो सौभाग्यवती ही गई हैं, है ना, तो ऐसे लोगों को श्राद्ध कर्म नवमी तिथि में उनका होता है और नवमी तिथि को ही माता का श्राद्ध भी कहा गया है, इसलिए इसको मातृ नवमी भी करते हैं। तो इस दिन जो श्राद्ध करता है उसको ऐश्वर्य की प्राप्ति होती है और मनचाहा दाम्पत्य सुख मिलता है। दसवीं तिथि का अगर कोई श्राद्ध करता है तो उसको विशेष करके लक्ष्मी की कोई भी कमी नहीं होती, उसके पास धन संपदा बनी रहती है। एकादशी को अगर कोई श्राद्ध करता है तो सबसे ज़्यादा पुण्यदायी माना गया है। इस दिन श्राद्ध करने वाले व्यक्ति को वेदों का ज्ञान प्राप्त होता है और निरंतर ऐश्वर्य की प्राप्ति होती है। द्वादशी तिथि को अगर किसी का हम श्राद्ध कर रहे हैं, कोई हमारे हमसे दूर हुए हैं, तो साथ ही जय साथ ही जिन लोगों ने स्वर्गवास से पहले ही संन्यास ले लिया हो, कई लोग संन्यास लेते हैं, कई लोग सन्यासी बन जाते हैं, उन लोग का द्वादशी तिथि के दिन हमको श्राद्ध करना चाहिए। और श्राद्ध करने वाले के घर में किसी भी प्रकार की अन्न की कमी नहीं होती, यही पितरों का आशीर्वाद है। अगर त्रयोदशी तिथि का श्राद्ध हम करते हैं तो त्रयोदशी तिथि के दिन जो श्राद्ध करता है उसको श्रेष्ठ बुद्धि, संतान की और बहुत सारे स्वतंत्रता, दीर्घायु और धन धान्य की लाभ उनको लाभ ऐश्वर्य की प्राप्ति होती है। अब चतुर्दशी तिथि को अगर किसी का हम श्राद्ध करते हैं या विशेष करके उन लोगों का श्राद्ध किया जाता है चतुर्दशी को जिनका एक्सीडेंट में मृत्यु हुआ है, अकाल मृत्यु, अचानक ही मृत्यु हुई है या कोई शस्त्र आदि से मृत्यु हुई है, इस दिन उसी का श्राद्ध किया जाता है। यानी चतुर्दशी के दिन ऐसे लोगों का श्राद्ध होता है जिनका एक्सीडेंट वगैरह हुआ हो, अकाल मृत्यु हुआ हो, तो ऐसे का अगर हम श्राद्ध करते हैं तो जो श्राद्ध करता है उसको किसी भी प्रकार का अज्ञात भय आदि खतरा नहीं होता। अब अंतिम में अमावस्या तिथि को सर्व पितृमावस बोला गया है, जिनको हम जानते हैं नहीं जानते हैं, साथ ही साथ हमारे पितृ हैं और माता नानी का श्राद्ध भी, नाना का श्राद्ध भी इसी दिन करते हैं, बेटी बेटा ये जो भी श्राद्ध कर सकते हैं, भले ही इसके नाना के पुत्र जीवित हो लेकिन वो भी कर सकते हैं। बोल बोला जा रहा है कि।
नाना आदि के लिए अगर खुद बस श्राद्ध करने वाले के जो खुद के माता पिता जीवित होने चाहिए बोल रहे हैं। अगर श्राद्ध करने वाले के माता पिता जीवित हैं तो विशेष करके नाना नानी का भी वो कर सकते हैं। इसके अलावा जुड़वाओं का श्राद्ध, तीन कन्याओं के बाद तीन पुत्रों के बाद कन्या का श्राद्ध त्रिज्येष्ठ जो होते हैं उनका किया जाता है। और अज्ञात तिथियों का श्राद्ध यानी जिनके बारे में हम नहीं जानते उन सभी को पितृ विसर्जन के दिन हमको श्राद्ध करना चाहिए। अर्थात श्रद्धा पूर्वक जब हम श्राद्ध करते हैं, नियम करते हैं, जीवों की सेवा करते हैं तो हमारे पितृ हमको आशीर्वाद देते हैं। कोई प्रकार का दोष लगा हो, कष्ट लगा हो तो उनसे मुक्ति मिलती है। तो आप लोगों ने वीडियो को ध्यानपूर्वक देखा, साथ ही साथ कुछ नियम समझ नहीं आया तो कमेंट कर सकते हैं और वीडियो अच्छा लगे तो शेयर भी कर सकते हैं। वीडियो बहुत ही गुड आने वाला है, लेकिन आप सभी के इंटरेस्ट के ऊपर है। अगर आप लोग ध्यानपूर्वक देखेंगे, आप लोगों की इच्छा होगी तो अच्छे अच्छे वीडियो, नियम पूर्वक वीडियो आपके पास पहुंचेंगे। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार, राम राम, जय श्री राम, पितृ देवताओं की जय हो।